दोस्तों, अमिताभ बच्चन ने नब्बे के दशक में बुरा वक्त देखा है। उनकी कंगाली की कहानी ज़्यादातर लोग जानते हैं। सोशल मीडिया पर उनका एक पुराना वीडियो वायरल हो रहा है। इसमें उन्होंने बताया कि बुरे वक्त में धीरूभाई अंबानी ने कैसे अपने बेटे से उनके लिए मदद भिजवाई थी। इतना ही नहीं, जब अमिताभ बच्चन कर्ज से बाहर आए तो भरी महफिल में धीरूभाई ने कुछ ऐसा कहा जिसे बिग बी पैसों से ज़्यादा कीमती मानते हैं। ये घटना बताते बताते अमिताभ बच्चन भावुक हो गए। वहाँ मौजूद मुकेश अंबानी भी इमोशनल दिखे। इस क्लिप में अमिताभ बच्चन बोलते हैं, जीवन में एक बार ऐसा दौर आया जब मैं बैंकरप्ट हो गया, दिवालिया हो गया। मेरी बनाई हुई कंपनी घाटे में चली गई, करोड़ों का कर्ज चढ़ गया, मेरे व्यक्तिगत बैंक बैलेंस ज़ीरो यानी शून्य हो गया। कमाई के सब जरिए बंद थे और सरकार की तरफ से घर पर कुर्की के छापे लग गए। ये बात धीरूभाई अंबानी को पता चली। बिना किसी से पूछे जाने उन्होंने अपने छोटे बेटे और मेरे मित्र अनिल से कहा, इसका बुरा वक्त है, इसे कुछ पैसे दे दो। अनिल ने मुझे आकर ये बताया। देवी और सज्जनों, जितना वो देना चाह रहे थे उससे मेरी सारी दुविधा और परेशानी खत्म हो जाती। उनकी उदारता पर मैं भावुक हुआ, लेकिन मुझे लगा मैं उनकी उदारता को स्वीकार नहीं कर पाऊंगा। ईश्वर की कृपा रही और कुछ संकट के दिनों के बाद समा बदला, काम मिलना शुरू हुआ और धीरे धीरे मैं अपने सारे कर्ज उतार पाया। एक शाम धीरूभाई के निवास स्थान पर एक दावत के अवसर पर मुझे भी आमंत्रित किया गया। ऊपर लॉन में एक तरफ धीरूभाई बड़े से मेज़ पर अपने कुछ मित्रों, फाइनेंशियल और कॉरपोरेट वर्ल्ड के कुछ दिग्गजों के साथ बैठे बात कर रहे थे। मुझ पर नज़र पड़ी तो मुझे बुलाया। मुझे कहा कि यहाँ आ, मेरे पास बैठ। मुझे बड़ा अजीब लगा। मैंने क्षमा मांगी और कहा, मैं यहाँ अपने मित्रों के साथ बैठा हूँ, यह यही ठीक हूँ। उन्होंने जिद की और बैठा लिया मुझे। फिर अपनी उस दिग्गजों की महफिल में उन्होंने कहा, यह लड़का गिर गया था लेकिन अपने बल पर फिर खड़ा हो गया, मैं इसकी इज्जत करता हूँ। उनका व्यवहार और उनके शब्द मेरे लिए उस धनराशि से बहुत ज़्यादा मूल्यवान थे जितना कि वे मुझे मेरे संकट से बाहर आने के लिए देने के लिए तैयार थे। ये उनका व्यक्तित्व था।